तो National Herald मामले में ED की ओर से Rahul गांधी को समन और पेशी को लेकर Congress नेताओं और कार्यकर्ताओं में रोष देखने को मिल रहा है। ED में Rahul गांधी की पेशी के दौरान देश के कई इलाकों में Congress नेताओं और कार्यकर्ताओं ने सड़कों पर उतरकर विरोध प्रदर्शन किया। चाहे बात दिल्ली की हो, चंडीगढ़ की हो या फिर जालंधर की हो, हर जगह Congress के कार्यकर्ता सड़कों पर लामबंद दिखाई दी और बाकायदा इस पूरी पूछताछ को लेकर समन जारी होने के बाद Congress की तरफ से इसे बदले की भावना भी बताया गया। तो अलग अलग जगहों से ये तस्वीरें सामने आई है। तस्वीर आप देखिए, चंडीगढ़ में भी Congress के कार्यकर्ता सड़कों पर लामबंद दिखाई दिए। दूसरी तस्वीर आप देखिए, दिल्ली में भी इसी तरह की स्थिति देखने को मिली। और तीसरी तस्वीर जालंधर से भी आई है, जहां पर टेंट लगाकर तमाम Congress के कार्यकर्ता एक तरह से धरना प्रदर्शन करते हुए नजर आए। तो सड़कों पर उतरकर ED की कार्रवाई का विरोध भी किया गया। तो Congress सांसद Rahul गांधी National Herald अखबार से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग केस में पूछताछ के लिए ED के सामने पेश हुए हैं। एक घंटे से ज्यादा का वक्त बीत चुका है जब लगातार Rahul गांधी से पूछताछ की जा रही है और कुल मिलाकर 55 सवाल बताए जा रहे हैं। जैसा कि हमारे संवाददाता अरुण कौशल ने भी बताया कि 55 सवाल हैं। मसलन कि आपके अकाउंट कितने हैं और इसका आपका इरादा क्या था National Herald से जुड़ा हुआ। तो ED ऑफिस में Rahul गांधी से जहां पर एक तरफ पूछताछ जारी है, तो वहीं अलग-अलग जिलों से, अलग-अलग शहरों से Congress कार्यकर्ताओं के प्रदर्शन की तस्वीरें भी सामने आई है। तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, चाहे तस्वीर चंडीगढ़ की हो, चाहे बात दिल्ली की हो या फिर जालंधर की हो, ठीक कमोबेश एक जैसी स्थिति हर जगह पर देखने को मिली, जहां पर Congress के कार्यकर्ता सड़कों पर उतरकर लामबंद दिखाई दिए। तो बाकायदा इस पूरी कार्रवाई को लेकर, समन भेजने को लेकर बदले की भावना भी इसे करार दिया और राजनीति से प्रेरित इसे बताया। तो ED ने इस मामले में पूछताछ के लिए इसी महीने की शुरुआत में Congress अध्यक्ष सोनिया गांधी और Rahul गांधी को समन भेजा था और तभी से लेकर अब तक तमाम प्रतिक्रियाएं सामने आ चुकी है और बाकायदा Congress की तरफ से भी और Congress के तमाम सीनियर नेताओं की तरफ से भी इसे बदले की भावना करार दिया गया, राजनीति से प्रेरित बताया गया। आपको ये भी बता दें कि ED ने सोनिया गांधी को 8 जून को और Rahul गांधी को 13 जून को पेश होने के लिए कहा था। Rahul गांधी पेश हो चुके हैं, पूछताछ उनसे लगातार जारी है। लेकिन बात करें सोनिया गांधी की, तो सोनिया गांधी के समन जारी होने के बाद कोरोना पॉजिटिव होने की वजह से उनकी पेश होने की तारीख को आगे बढ़ा दिया गया। अब 23 जून तक ये तारीख बढ़ा दी गई है, यानी कि सोनिया गांधी को 23 जून तक पेश होना है। और ED का ये केस ट्रायल कोर्ट के उस आदेश पर आधारित है जिसमें उसने इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को National Herald मामले की जांच और सोनिया और Rahul गांधी के टैक्स असेसमेंट का आदेश दिया था।
इसी बीच अपडेट ये भी सामने आ रहा है कि तुगलक रोड थाने में प्रियंका गांधी अपने तमाम सीनियर नेताओं से मिलने पहुंची है, जिनको हिरासत में लिया गया है। मसलन हरीश रावत, दिग्विजय सिंह, भूपेश बघेल, अशोक गहलोत, पवन खेड़ा और रणदीप सुरजेवाला भी इसमें शामिल है, जिनको हिरासत में लिया गया है।